स्वागत है आपके स्युटूब चैनल स्टडी विस सिवांसु में तो आज हम लोग देखने वाले हैं पेट्रोल एंड रिफाइन इंडेस्टी ठीक है तो पहले इसका स्लेबस देख लेते हैं स्लेबस क्या है तो पहला टॉपी है इसमें कॉंस्टिक्वेंट ऑफ पेट्रोल तो यह दो हमको डिस्टीलेशन पढ़ना होगा कि कैसे डिस्टील होते हैं और इसमें पढ़ना है प्ट्रोलियम रिफाइनिक प्लांग तो यह इसमें काफी चोटा है जो इसलेबस में तो हम लोग यह कहीशाब से पढ़नेंगे तो इसमें क्या है कॉंस्टिक्वेंट ऑप petroleum पढ़ना है और atmospheric distillation पढ़ना है vacuum distillation पढ़ना पढ़ना है तो आईए शुरू करते हैं वीडियो को वीडियो को तो syllabus भी हम लोग ने देख लिया क्या-क्या syllabus में तो syllabus की हिसाब से हम लोग पढ़ेगे तो देखते हैं petroleum petrol refining industry को पढ़ते हैं ठीक है तो पहले introduction में देख लेते हैं in the ground of earth many types of things founds and special things are found मतलब की अर्थ की ground पे कई तरह कई तरीके की चीजें पाई जाती है special चीजें पाई जाती हैं जो की in the between of two rocks मतलब की दो पत्थरों के बीच में होता है और वह smell करता है black color होता है viscous होता है और bright होता है ठीक है तो इसका quality क्या होता है smelling होती है black color की होती है viscous होती है और bright होती है चमकीली होती है तो इसको हम लोग जो smell करे black color हो viscous हो और bright करे तो उसको हम लोग क्या करेंगे क्या कहेंगे? crude oil कहेंगे ठीक है तो petroleum words obtained from latin word petroleum का जो latin word से मिला है petra का मतलब होता है rock, oleum का मतलब होता है oil ठीक है तो rock oil rock oil कह सकते हम लोग ठीक है तो it is called crude oil rock oil in the petroleum found paraffin hydrocarbon aromatic hydrocarbon nitrogen and oxygen compounds are found तो crude oil को हम लोग rock oil भी कहते हैं और जो petroleum है क्योंकि हमको petroleum refining industry पढ़नी है तो petroleum में क्या पाया जाता है paraffin पाया जाता है, aromatic पाया जाता है nitrogen या oxygen पाया जाता है तो यह हो गया ठीक है, introduction हो गया तो introduction में आप लोग हिंदी में क्या लिख सकते हैं हिंदी में यह लिख सकते हैं कि धर्ती के नीचे हिंदी में आप यह लिख सकते हैं कि धर्ती के नीचे एक पत्थरों के बीच में जो smell black color और viscous और bright जो पाया जाता है उसे हम crude oil कहते हैं ठीक है, और इसका और यह latin word और petroleum में जो पाया जाता है paraffin, aromatic hydrocarbon और nitrogen और oxygen तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं अब देख लेते हैं consequence of petroleum ठीक है consequence of petroleum ठीक है तो पहला देख लेते हैं petroleum is the mixture of hydrocarbon mainly found in paraffin carbon ठीक है तो अभी मैंने बता है petroleum क्या है petroleum एक mixture है hydrocarbon का जिसमें की mainly hydrocarbon पाया जाता है ठीक है अब crude oil found hydrocarbon added sand water oxygen nitrogen with organic compound तो crude oil crude petroleum में क्या होता है hydrocarbon होता है जिसमें की sand water oxygen nitrogen के साथ organic compound भी होते हैं जिसको हम लोग refine करते हैं ठीक है we can say that petroleum is established from plant trees because in the plant has nitrogen ठीक है तो हम यह भी कह सकते हैं कि petroleum जो होता है वो कहां से बनता है तो कहां से बनता है वो plant से बनता है trees से बनता है क्योंकि plant और trees में nitrogen होता है ठीक है तो इसको हम लोग topic बना के लिख सकते हैं consequence of petroleum में ठीक है तो इसको मैंने लिखा नहीं है बस लिख दिया कि it's consequence in many ways CNG diesel petrol carous in ETC तो इसको आप topic बना के लिख भी सकते हैं ठीक है तो consequence of petroleum यहीं पर खतम होता है अभी next topic देखते हैं जो petrol refine होता है वो frictional distillation शे होता है तो पहले इसका समाज़ लेते हैं कैसे रिफाइन होता है तो जो पिछ होता है पिछ जानते होंगे एक क्रूड ओल से भी होता है तो पिछ को हम लोग डालते हैं दिश्टिलेशन कॉलम में पिच को हम लोग डालेंगे तो इवापरेटर लगा होता है तो इवापरेटर से हम लोग इवापरेट करते हैं और पेट्रोलियम को उपर से मतलब कि यहां से एक कॉलम लगा होता है पेट्रोलियम को हम लोग यहां से निकाल लेते हैं ठीक है पेट डिश्टिलेसन करते हैं का मतलब क्या होता है कि उसका बॉइलिंग पॉइंट जो होता है उसको हमोग प्रेसर से एक एटमास्पेरिक प्रेसर से या व्यक्यूट से उसकोम त il भीक करते वही होता है boiling point कम करके उसको आम करते है जैसेकि माले लीजिए water का water का boiling point 100 centigrade होता है डिकरी छंटिगेट होता है खो हम लोग इसको वेक्युम प्रेसर याát लगाने के water का boiling point करते हैं तो यही होता है distillation ठीक है यह ही distillation प्रोसेस होता है तो जो की हम लोग पेट्रोलियम इंडस्ट्री में यूज करते हैं ठीक है तो जो होते हैं उनको हम लोग मेनी वेस पे निकाल लेते हैं जैसे कि गैसे हो गया क्रूड क्रूड नेक्ता हो गया केरोसीन हो गया डीजल हो गया और हैवी आइल हो गया तो हम लोग दूसरे टैंग में ले आके डिस्टिलेशन करते हैं जिसमें से की क्रूड नेप्ता केरोसीन डीजल हैवी यॉयल गैसे हम लोग को अप्टेन हो जाती है तो रिफाइनिंग प्रोसेस यही है और अब देखते हैं अट्मोसपेरिक डिस्टिलेशन और वैक्व में दिस्टिलेशन और उसके बाद प्हल ईफास सिंद में प्रोसेश इनके अप्रोसेस डिस्किप्वशन आप लोग अपने सेलेश लिए में ऑब तो यह सब जाने करते हैं तो वही डिस्टिलेशन हो गया ठीक है तो पहले क्या करते हैं हम लोग क्रूड लेते हैं क्रूड लिए क्रूड को हम लोग फरनेस में ले गया फैरनेस में हम लोग गरम करते हैं, गरम करने के बाद उसको distillation column मिलाते हैं, वह distillation column मिलाएंगे और इसमें क्या होगा कि हम लोग को pressure चाहिए pressure से हम लोग boiling point कम कर पाएंगे तो इसमें क्या होता है कि हम लोग pressure को नहीं यूज करते हैं, इसमें हम लोग atmospheric इसको आप लोग याद रखिएगा की अटमस्पेरिक डिस्टिलेसन करेंगे जो इसको आपको याद करना है गैस मिलती है 20-35 centigrade पर मतलब कि हम गरम करेंगे उसके बाद यहां पर आएगा तो distillation होगा distillation जब होगा 20-35 degree पर हमको गैस मिलेगी नेपता मिलेगा 40-70 degree गैसोलीन मिलेगा 70-180 centigrade पर केरोसीन मिलेगा 170-180 डीजल मिलेगा भी वही 170-180 और fluid oil, fluid oil जो मिलेगा 400 centigrade के equal या उससे उपर मिलेगा इसी तरह residue oil जो होगा वह भी 400 से उपर या 400 के बराबर मिलेगा जो residue oil होता है हम लोग उसको फिर से यहीं पे ले आते हैं और फिर से उसको distillation करते हैं ठीक है और उपर से हम लोग गैस को जितनी भी तरीके की यह गैस होती ह और उसके नीचे जो हता है gasoline निकाल लेते हैं तो ठीक है यह atmospheric distillation column हो गया और इसमें हम लोग atmospheric pressure का यूज करके distillation करते हैं ठीक है तो यह हो गया process description आप लोग देख लिजे एक बार पढ़ लिजेगा बाकी अगर आपने इसको समझ लिया साई से तो आराम से आप लोग कर सकते लिख सकते हैं अभी vacuum distillation column देख लेते हैं vacuum distillation column में क्या है तो इसमें vacuum distillation column में क्या है कि इसमें जो residue oil में निकलता है जो residue oil निकलता है atmospheric distillation column से हम उसी को यूज करके हम लोग इसमें से distillation करते हैं तो vacuum distillation में क्या होता है कि atmospheric pressure करने यूज करते हैं हम लोग इसमें से pressure देते हैं क इजेक्टर लगा होता है यह vacuum pressure को generate करता है तो ejector इस में main होगा क्योंकि यह cool pressure vacuum pressure बनाएगा तभी इसमें देगा क्योंकि ए需要 iste छुछ हम से उसे णोग को दिंगे इसको सबस्तिखा है इसको 500-600ंट के गरेंगे उसके बाद हम वेक्यूम-डिस्टिलेशन काला में इसको डाल देंगे प्रियेट करेंगे ओ उस- hate well हम इसमें ब्रीज सब्सक्राइब को होगा इस में दो फ्रों में ध्यॉ मिलेंगा इंसे यौज फ्रीजु फुर इता नि ठीक है और हैवी वेक्यूम गैस ओयल में क्या होगा सारे हैवी ओयल मिलेंगे हमको तो इसमें क्या होगा हैड्र हाइड्रो क्रैकिंग होगी हैड्रो क्रैकिंग होगी तो हमको एस्पेन मिलेगा एस्पेन का क्या होता है C70 उसके बाद यह LVGO, HVGO यह दोनों प्रोसेस हो गए और नीचे क्या होगा vacuum residue पत्रब इसमें से भी कुछ ना कुछ तो byproduct निकलेगा तो byproduct क्या हो जाएगा coal-tar unit हो जाएगा whiz breaking हो जाएगा, bitumen unit हो जाएगा coal-tar भई होता है ना जो हम लोग roads बगार बनाने के लिए उसमें से residue ली आइन में vacuum .दिस्टिस्टिलेशन करते है preciso Hour-urar पेट्रोलियम डीजल मिल जाता है उसके बाद जो इसमें से रेसिड्यू गचता है उसको हम लोग फिर बाइप्रोडक्ट होता है उसको हम लोग दूसरी जगए यूज कर लेते हैं तो इसका यह हो जाएगा प्रोसे डिस्क्रिप्शन देख लिजिए तो अब पलेशन अमेडमेंट मेंड में क्या होता है air pollution होता है air pollution कैसे होता है इसको आम लोग कैसे हटा सकते clean up smoke with the help of filter and scrubber एंश्करबर मतलब की जो smoke निकलता है तो इसको हम लोग filter या इस्क्रबर से हम लोग इसको हटा सकते हैं और fix leak and use cleaner process हम जो leakage होते हैं उनको हम लोग बंद कर सकते हैं और special equipment reduces harmful gases मतलब कि जो special equipment होते हैं क्योंकि हम लोग देखते हैं जैसे की cyclone separator वगरा हम लोग use करेंगे तो उससे air pollution का काम होगा और इसी तरह water pollution में देख लेते हैं special treatment remove pollutants from waste water अगर हम लोग special treatment करेंगे water के साथ मतलब की water treatment अच्छे से करेंगे तो उसमें जो pollutant होंगे waste water में उसको हम लोग हटा सकते हैं treated water be reduced from the refinery हमको जो water treat करेंगे उसको हम लोग reuse कर सकते हैं और जो practice prevent contaminated water from entering rivers and steam मतलब की जो direct river या rivers में जो पानी होता है जो मालेज़े refinery में आपने पानी यूज किया ठीक है तो उसको बीना treatment की हम लोग जो rivers में सीधा ही flow करवा देते हैं तो उसको हम लोग नहीं करना चाहिए पहले हमको water को treatment करना चाहिए उसके बाद हम लोग rivers में डालेंगे फिर उसके बाद land pollution में क्या होता है कि proper handling and disposal waste management environmental risk मतलब कि हम लोग जो उसमें से waste solid waste निकलते हैं तो उसको हम लोग डारेक्ट जो handling करते हैं तो environment को risk हो सकता ठीक है क्योंकि land में harmful gases होंगी वो land को भी नुसकान पहुचाएंगी तो इसको हम लोग देखना चाहिए और special technique clean up with contaminated soil मतलब soil and water soil को जैसे माल लेजी कोई gases है gas soil को भी खराब कर सकती हो वहाँ पे खेती नहीं हो सकती तो इसके लिए हम लोग को land pollution का भी देखना पड़ेगा उसमें special techniques लगाके हम लोग को soil को भी बचाना पड़ेगा तो beyond the basic क्या होगा कि हमको यह देखना पड़ेगा कि जो air and water हो वो clean हो और environmental management के लिए environmental management करना पड़ेगा और community working with community build trust and transparency मतलब कि community में हमको work करना पड़ेगा और trust को build करना पड़ेगा और looking forward में क्या लिख सकते हैं तो looking forward में हम लोग देख सकते हैं advanced techniques हम लोग use कर सकते हैं refinery को grow करने के लिए और economy जो की chemical engineers के लिए होता है economy हमको principle में रखना पड़ेगा कि कितना use हो रहा है कितना economy मतलब कि कितना हम लोग खर्च कर रहे हैं उसको बनाने में ठीक है तो यही सब pollution अबने में हम लोग air pollution water pollution land pollution beyond the basic looking forward इतना पांच topic लिग देंगे तो आपको रिफाइनिंग पेट्रोल हमारा चो पेट्रोलियम और रिफाइनिंग इंडस्ट्री में इतना ही पढ़ना था तो आज की वीडियो में इतना ही ड्zne वीडियो में हम लोग शोप इंडस्ट्री पल्प इडस्टी और पॉलिमर इंडस्टी यहीं त Запad लिए तो इसको आम लोग देख लेंगे ठीक है वीडियो पसंद आज को लाइक कर देए मारा था शंट रीक शेनल को स्ट्राइब भील सिरी हो टोुई समिस भीली कि जगने क्वास्ट कहसे